श्री राधे राधे। भक्तों, महान जो भगवत भक्त होते हैं उच्च कोटि के, अथवा यूँ कह दीजिए कि जो वास्तविक महापुरुष होते हैं, उनके जीवन के छोटे बड़े सभी प्रसंग प्रेरणादायी होते हैं, क्योंकि उनका उच्च कोटि का साधक का जीवन होता है। भले ही सिद्ध हो गए हों, लेकिन वो अपने को साधक मानकर सावधान होकर जीते हैं, इसलिए उनके जीवन के प्रसंग प्रेरणाप्रद होते हैं। अभी मैं इस समय आपको ठाकुर श्री घनश्याम जी के जीवन के कुछ ऐसे प्रसंगों को सुनाना चाहता हूँ। और उन्होंने खुद बतलाए थे, अपने प्रेमी भक्तों को खुद बतलाए थे, जिससे उनको भी प्रेरणा प्राप्त हो। वो कहते हैं कि श्री radha baba ने मुझे नियम दिया था कि बाहर की कोई चीज़ मत खाना। और फिर अपनी बात बतलाते हैं कि लेकिन मैंने तो एक बार चोरी से पंद्रह पैसे की कचौड़ी दिल्ली के बाज़ार से खरीद कर खाई। कहते हैं क्या करता, परिस्थिति ही ऐसी थी कि अगर नहीं खाता तो बेहोश हो जाता। इसका मतलब ये हुआ कि भूख बहुत ज़्यादा थी और कमज़ोरी भी बहुत ज़्यादा थी, शरीर चलने लायक ही नहीं था। और radha baba ने तो कहा था कि बाज़ार से कुछ लेकर मत खाना, लेकिन खाते नहीं तो कहते हैं कि मैं बेहोश हो जाता, ऐसी स्थिति थी। खा लिया तो प्राण रक्षा हुई, शरीर कुछ चलने लगा। लेकिन गोरखपुर जब गए तो radha baba को बता दिया कि आपने तो कहा था कि बाहर की चीज़ मत खाना, लेकिन मेरी ऐसी स्थिति हो गई कि प्राण जाने वाले थे, ऐसी भूख और इतनी भारी कमजोरी थी। तो जब बताया radha baba को तो radha baba ने कहा तुमने मुझे बता दिया, इसलिए इसमें अब तुम्हें कोई दोष नहीं लगेगा। भक्तों, कई बार ऐसा होता है कि कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा घनिष्ठ हो तो वो कह देता है कि मेरा धन सब, मेरा पैसा सब आपका है, आप जितना चाहें जब चाहें लेकर खर्च कर सकते हैं। ऐसे ही एक भक्त थे, बहुत सज्जन, उन्होंने घनश्याम जी से कहा था, घनिष्ठता इतनी थी कि उनके पैसे में से कुछ भी करें तो उनको खुशी होती थी कि मेरा पैसा इनके काम आया। किंतु एक बार ऐसा हुआ कि उनको बिना बताए ही पैसा घनश्याम जी ने उनका पैसा ले लिया जहाँ रखा था वहाँ से, और उनको बताया भी नहीं, पूछा भी नहीं। और घनश्याम जी कहते हैं कि इससे उनका भजन रुक गया। यद्यपि उन्होंने कहा था कि ये सब मेरा पैसा आपका ही है और जब जब चाहें आप जितना चाहें लेकर खर्च करें, मुझे खुशी होगी, तो बता करके ही लेते थे, लेकिन एक बार बिना बताए ही ले लिया। तो बताते हैं कि मेरा भजन रुक गया। और जब उन्होंने अपने गुरुदेव श्री बालकृष्ण दास जी महाराज को बताया तो वे बोले कि आपका मन साफ है, अतः आपको इसका पता चल गया कि पैसा बिना बताए लेने से भजन रुक गया है और लोगों को पता भी नहीं चलता इसका। तो गुरुदेव श्री बालकृष्ण दास जी ने कहा घनश्याम जी से कि जितना पैसा आपने लिया था उसका दोगुना पैसा वहाँ रख दीजिए और बाद में उनको बता करके क्षमा मांग लेना। घनश्याम दास जी कहते हैं कि मैंने गुरुदेव की आज्ञा का पालन किया, दोगुना पैसा वहाँ रखा, जितना लिया था उससे दो गुना रखा और बाद में उनको बता करके क्षमा मांग लिया। तब जा कर के इनका मन शांत हुआ और फिर से भजन चालू हुआ। अब आप सोचिए, साधक का जीवन कितना पवित्र होना चाहिए कि किसी का धन, चाहे वो स्वयं पूरी छूट दे रखा हो, बिना उसकी इच्छा के, बिना उसको बताए नहीं लेना चाहिए, नहीं तो भजन रुक जाता है। भक्तों भक्तों गीता जी के नौवें अध्याय में बाईसवें श्लोक में ठाकुर जी ने कहा है ना, अनन्याश्चिन्तयन्तो माम ये जनाः पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। जो मेरे अनन्य जन हैं, जो मेरे चिंतन में निरंतर लगे रहते हैं और मेरी भक्ति करते रहते हैं, उनकी योगक्षेम का भार वहन मैं मैं खुद करता हूँ, ऐसा प्रभु ने कहा। लेकिन योगक्षेम का पता तब चलता है जब व्यक्ति एकांत में रहे। पहले से ही सब सुविधा जुटाए बैठे हो, तब क्या पता चलेगा कि भगवान योगक्षेम का भार वहन करते हैं। उसके लिए एकांत में रहना होता है, सुविधाओं के भीतर नहीं रहना होता है, तब पता चलता है कि ठाकुर जी योगक्षेम का भार वहन कैसे करते हैं।
घनश्याम दास जी कहते हैं कि मैं एक बार भजन के लिए एकांत स्थान की खोज करते करते घने जंगल में चला गया और दिन भर बैठा रहा, कहीं भिक्षा के लिए नहीं गया। तभी जोर की वर्षा व आंधी आने लगी। तो इनके मन में विचार आया कि धाम में श्री राधा रानी किसी को भी भूखा नहीं सोने देती हैं, किंतु आज मैं भूखा ही रहेगा रह गया हूँ। पूरा दिन बीत गया, खाने को कुछ नहीं मिला और रात होने को आ गई। महाराज उसी समय एक ग्वाला कहीं से आया दूध लेकर और दूध पीने का आग्रह करने लगा कि महाराज जी आप ये दूध पी लीजिए, मेरी विनती आपसे। तो घनश्याम दास जी जंगल में थे उस समय, आश्चर्य में पड़े कि इस ग्वाले को कैसे पता चला कि मैं बैठा हूँ यहाँ जंगल में और भूखा हूँ। अब देखिए भगवान कैसी लीला करते हैं कि ये वो नहीं सोच पाए कि भगवान है, बस यही सोचते रहे कि इस ग्वाले को कैसे पता चला कि मैं यहाँ जंगल में अकेले में बैठा हूँ और पूरा दिन का भूखा हूँ, रात हो गई है। तो बताते हैं कि मैंने वो दूध पी लिया भूख की अधिकता के कारण, और फिर उसके बाद जब वो ग्वाला चला गया तो बताते हैं कि मेरा हृदय अत्यंत द्रवित हो गया और मन ही मन अपने को धिक्कारने लगा कि मैंने श्री राधा रानी की करुणा पर संदेह क्यों किया। उन्होंने तो मेरा इंतजाम कर रखा था और मैं अज्ञानी यही समझ रहा था कि वो बात शायद सत्य नहीं है। तो भक्तों, योगक्षेम का भार वहन प्रभु करते हैं, राधा रानी भूखी नहीं रखती हैं। ये सब बातें तब मालूम होती हैं जब हम सुविधाओं के ढेर लगा के न बैठे हों, तभी पता चलता है। भक्तों, हम जाने अनजाने संतों से कृपा प्राप्त करते ही रहते हैं। कई बार हमको मालूम नहीं होता है कि किस संत ने मेरे ऊपर क्या कृपा की। संत कहने का मेरा तात्पर्य यह है कि भगवान की भक्ति करने वाले भक्त लोग, लेकिन जो पवित्र हृदय के हैं उनको पता चल जाता है कि किन से क्या कृपा हमको प्राप्त हुई। घनश्याम दास जी ने बताया कि मुझे पूज्य radha baba के स्पर्श से वैराग्य मिला। जैसे radha baba को स्पर्श किया था bhai ji ने, उनके चरण छू करके, तो उसी से उनको भगवान की भक्ति प्राप्त हो गई थी। मैं सुना चुका हूँ उनका चरित्र पहले संक्षेप में, उसमें बात बताया था।
और घनश्याम दास जी बताते हैं कि radha baba ने उनको स्पर्श किया तो उनको वैराग्य की प्राप्ति हुई। वैराग्य कोई साधारण चीज़ नहीं होती भक्तों, सच्चा वैराग्य बहुत बड़ी चीज़ होती है। और फिर बताते हैं कि जो उनके गुरुदेव श्री बालकृष्ण दास जी थे, उन महाराज जी से भजन पद्धति प्राप्त हुई और श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार जी महाराज की कृपा से लीला चिंतन प्राप्त हुआ। घनश्याम दास जी का यह कहना है कि मुझे जो कुछ प्राप्त हुआ है ये मेरा पुरुषार्थ नहीं है, लेकिन जो व्यक्ति अहंकारी होता है भक्तों, वो कहता है मैंने ही सब कुछ अपनी तपस्या से प्राप्त किया है, वो किसी की कृपा नहीं मानता। अब वो अपनी बात बताते हैं कि मैं बीस बाईस वर्ष का था, मेरे मन में कोई दाग नहीं, एकदम उजली चादर थी। तो श्री महाराज जी अर्थात गुरुदेव ने कहा कि एक सफ़ेद चादर को कीचड़ में लपेट दो, फिर उसे कितना भी साफ करो उसमें वैसी सफ़ेदी नहीं आएगी और रंग भी वैसा चटक नहीं चढ़ेगा। पर नई चादर उनके रंग में झट रंग जाएगी, उनके रंग में अर्थात भगवान श्री कृष्ण के रंग में। अवस्था ही मुख्य होती है। बीस बाईस की उम्र के बाद व्यक्ति में संस्कार स्थायी बनते जाते हैं, संसार वाले संस्कार। घनश्याम दास जी का अनुभव है कि बीस बाईस वर्ष की उम्र तक भक्ति का रंग चढ़ेगा तो बड़ा गहरा चढ़ता है, बाद में उतना गहरा नहीं चढ़ता। ये उन्होंने अपने अनुभव के आधार पर बात बताई थी। श्री घनश्याम दास जी कहते हैं कि संतों के अंतर्मन में झांकने से पहले अपने आप को परम निर्मल करना चाहिए। ऐसा नहीं कि अपने को गंदा रखो और संतों के अंतर्मन की बात करो। संतों की आज्ञा का पालन करो, वह निर्देशानुसार चलने में रुचि रखो, तब कल्याण होगा। धीरे धीरे मन निर्मल होने पर यह संभव है कि संत के अंदर की बात किसी श्रद्धावान साधक के मन में अपने आप प्रतिबिंबित हो जाए, नहीं तो आपका अनुमान गलत होगा। और संत अपने संकल्प शक्ति से कुछ भी कर सकते हैं।
बोलते हैं कि ये घटना आज भी घटती है, ऐसा नहीं कि पुराने युगों में होता था ऐसा। वो कहते हैं मुझे इसका अनुभव प्राप्त हुआ है कि वो अपनी संकल्प शक्ति से कुछ भी कर सकते हैं। घनश्याम जी का कहना है कि मैंने किसी को अपने संकल्प से बुलाया तो देखा कि वो आ गया। किसी प्रेमी संत के संकल्प से मैं उनके पास खींचा खींचा चला गया। bhai ji की बात मैं आपको सुनाया था कि radha baba ने कहा था कि राधाष्टमी में घनश्याम नहीं आ रहा है तो मेरा सब कार्यक्रम बेकार हो जाएगा। आप अपनी संकल्प शक्ति से खींचिए, क्योंकि अब समय नहीं था खबर भेजने का। तो महाराज bhai ji के संकल्प शक्ति से खींचे हुए भागे हुए चले आए थे श्री घनश्याम दास जी महाराज। इसलिए कहते हैं कि संकल्प शक्ति महान पुरुषों की बहुत अद्भुत होती है। और जो चतुर साधक होता है वो उन महापुरुषों का अनुगामी होकर रहता है, तो तुच्छ भोगों में नहीं भटकता, प्रभु के नाम रूप लीला में निरंतर लगा रहता है और एक क्षण के लिए भी वहाँ से हटना उसको पसंद नहीं होता है। तब महापुरुष जन, गुरुजन और भगवान स्वयं उस जीव को अपना लेते हैं। भक्तों, आप अपने मन को जितना पवित्र रखोगे उतना ही प्रभु के दिव्य नाम संकीर्तन का प्रभाव आपके ऊपर होगा। घनश्याम दास जी का एक अनुभव यह है उनके जीवन का। वो बताते हैं कि एक बार भोपाल निवासी श्री हीरालाल गुप्ता के घर में संकीर्तन के बीच में उनको रोमांच होने लगा, पूरे शरीर में कंपन सा होने लगा और रोमांच, और कीर्तन जब तेज हुआ तो मन और भी डूबने लगा। पूरा शरीर पुलकित होता था, कांपता था, रोमांच होते थे, आंसू बहते थे। बताते हैं कि मैंने नियंत्रण करने की बहुत कोशिश की, किंतु स्थिति मेरे हाथ से निकलती चली जा रही थी। मैं अपने को रोक ही नहीं पा रहा था। तो श्री घनश्याम जी कहते हैं कि मैंने सोचा कि मैं इस नाम कीर्तन का जो प्रभाव मेरे शरीर पर इतना ज़बरदस्त हो रहा है, इसको संवरण करूं, जिससे महाराज जी के सामने कोई तमाशा न हो जाए, अर्थात गुरुदेव के सामने कोई ऐसी चीज़ न हो जाए कि मैं तमाशा बन जाऊं, लोग देखें कि क्या हो गया इसको।
तो उनके मन में आया कि चलो लघुशंका के बहाने उठ जाऊं यहाँ से, पर बाथरूम कहाँ है भूल गया, और पलंग के साथ ही बाथरूम का रास्ता था। घनश्याम जी कहते हैं मैं भूल गया, क्योंकि मेरी स्थिति उस बाह्य जगत की अब नहीं रह गई थी। इशारे से बाथरूम का रास्ता पूछा किसी से और किसी तरह अंदर जाकर के किवाड़ के सहारे खड़ा हो गया, जिससे उनको कोई देखे नहीं। भक्तों वो चाहते थे कि मेरा आंसुओं का पनारा जो चल रहा है, रोंगटे खड़े हो रहे हैं, सारा शरीर कांप रहा है, रोमांच हो रहा है, ये सब किसी को दिखाई न पड़े, इसलिए बाथरूम में जाकर छिपे। लेकिन वहाँ ये सब और बढ़ गया। वो सोच रहे थे दूर चले जाऊँ तो शायद ये सब कम हो जाएगा, किंतु कीर्तन तो सुनाई पड़ रहा था वहाँ भी उनको, इसलिए और जोर से शरीर कांपने लगा और रोंग रोंगटे खड़े हो गए, पसीना पसीना हो गया, आंसुओं के पनारे जोर से चले। और कहते हैं कि लगभग आधे घंटे खड़े रहे वो, फिर खड़ा रहना भी मुश्किल हो गया तो बाथरूम में ही झट से गिर गए, बैठ से गए लेकिन गिर गए। और जब पौन घंटा हो गया तो लोगों ने महाराज जी से कहा कि ठाकुर जी को बड़ी देर हो गई, बाथरूम गए पौन घंटा हो गया। तब महाराज जी बोले अच्छा अच्छा। फिर उन्होंने धीरे धीरे कीर्तन को विराम दिया। गुरुदेव बालकृष्ण दास जी समझ गए कि वो बाथरूम से क्यों नहीं आ रहा है घनश्याम। वो समझ गए उसके ऊपर कीर्तन का भारी प्रभाव पड़ गया है। धीरे धीरे कीर्तन को महाराज जी ने रोका और बताते हैं घनश्याम जी कि तब वो बाहर निकल पाए और सामान्य स्थिति नहीं थी, कमरे में जाकर लेट गए तुरंत। और वहाँ न तो लघु न दीर्घ शंका कुछ भी नहीं हो, तो बस चले गए थे। फिर, फिर उनको शरीर का ध्यान ही नहीं रहा और चार घंटे बेहोश बेसुध से पड़े रहे। और थोड़ी देर बाद फिर महाराज जी गुरुदेव वहाँ पहुँचे और गुरुदेव भी लेट गए, क्योंकि संकीर्तन का जबरदस्त उनके ऊपर असर पड़ा था। घनश्याम जी कहते हैं कि वो कब आए इसका उनको पता भी नहीं चला। जब उठे तो उन्होंने कहा कि भावों को संवरण करना चाहिए। गुरुदेव बोले गुरुदेव बोले कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमारे इन सात्विक भावों को लोग न देख पाएं।
गुरुदेव ने कहा कि मैं देख रहा था कि आपको कुछ हो रहा है और उसको छिपाने के लिए आप बाथरूम में जाके छिप गए थे। महाराज, ऐसे संतों के बहुत अद्भुत अनुभव होते हैं भक्ति के। वो बताते हैं कि एक बार वो महाराज जी के साथ पूज्य बाबा सुबल दास जी महाराज के दर्शन के लिए गए थे। मैं आपको पहले सुना चुका हूँ एक बार कि सुबल दास जी राधा कुंड में रहते थे, बहुत अद्भुत संत थे, तो उनका दर्शन करने के लिए गए थे। बड़े मस्त संत थे, ऐसे छिप कर रहते थे कि कोई भी उनके पास नहीं पहुंच सके और पहुंच जाए तो निहाल हो जाए। कहते हैं महाराज जी कि उस समय जाड़े का मौसम था, वे कौपीन पहने हुए शौच से बाहर आए थे। घनश्याम दास जी को उन्होंने कह रखा था, सुबल दास जी ने, कि आप जब भी राधा कुंड आएँ, गोवर्धन परिक्रमा करें, तो मुझे कोई न कोई पद सुना के जाएं। चारों तरफ से कांटे की झाड़ी लगा रखी थी जिसे कोई उनकी कुटिया में न आवे। लेकिन एक गुप्त रास्ता उन्होंने दिखाया था घनश्याम जी को कि आप इस रास्ते मेरी कुटिया में आ जाना, मुझे कोई पद सुना जाना। और जब भगवान की लीला का कोई पद सुनते थे सुबल दास जी तो प्रेम विह्वल हो जाते थे। तो घनश्याम जी बता रहे हैं कि वे कौपीन पहने हुए शौच से बाहर आए थे, उसी समय पहुंच गए और उनको दो पद सुनाए गा के, और पद सुनते उनके मुख पर भावावेश में पसीने झड़ने लगे और एक खुली आंख लीला दर्शन कर रहे थे। भगवान की लीला उनको दिखलाई पड़ रही थी। ऐसे ऐसे अद्भुत अनुभव थे भक्तों इनके। अब मैं आपको एक भगवान के नाम की विशेषता वाली बात सुना रहा हूँ कि संतों का नाम के प्रति क्या अद्भुत भाव होता है। घनश्याम दास जी अपने जीवन के अनुभव की बातें बताते हैं कि एक बार एक व्यक्ति ने गोरखपुर गीता वाटिका में स्थापित श्री गिरिराज जी की रज में श्री राधा ये नाम लिखा। जो रज है गिरिराज जी, जो वहाँ गीता वाटिका में गिरिराज जी हैं, जो गए उनको पता होगा। तो वहाँ पर जो उनकी रज पड़ी हुई है तो उस रज में किसी ने उंगली से बहुत सुंदर ढंग से श्री राधा ये लिखा था। और महाराज वो लिखने वाला व्यक्ति वैसे लिखा हुआ छोड़ करके चला गया। अब श्री radha baba की जब दृष्टि पड़ी रज पर लिखे हुए श्री राधा नाम पर, तो पूज्य बाबा रज पर ही, अर्थात जहाँ लिखा था उसके बगल में ही बैठे रह गए और उस नाम की संभाल करने लगे कि कहीं किसी का पैर न पड़ जाए, क्योंकि वहाँ परिक्रमा लोग करते रहते हैं। गिरिराज जी जो वहाँ विराजमान हैं उनकी परिक्रमा करते रहते हैं लोग। तो परिक्रमा करने वाले का पैर न पड़ जाए, radha baba इसकी संभाल करने के लिए वो लिखे हुए के बगल में ही बैठ गए। और पूज्य बाबा ने भिक्षा भी नहीं करी, भिक्षा भी नहीं करी अर्थात भोजन प्रसाद भी नहीं पाए। और सभी लोग चिंतित हो गए कि अब क्या उपाय किया जाए। तो श्री घनश्याम जी ने कहा कि बाबा आप थोड़ी देर विश्राम कर लें, मैं यहाँ बैठ जाऊँगा। अब आप सोचिए कि भगवान का नाम कहीं ऐसे लिखा हो रज में, उंगली से कोई धूल में लिख दे। धूल मैंने इसलिए बताया जिससे सब समझ सकें। यहाँ तो श्री वृंदावन की रज है, गिरिराज की रज है, ऐसे वहाँ भी गीता वाटिका में रज की सम, रज के प्रति सम्मान का भाव है भक्तों। तो अब किसी ने लिख दिया है तो क्या किया जाए, ये स्थिति सम्मुख आ गई थी भक्तों। तो घनश्याम जी ने बाबा से कहा कि आप थोड़ी देर विश्राम कर लें, मैं यहाँ बैठा रहूँगा आपकी जगह पर। तो श्री radha baba बोले, उस, उस व्यक्ति को ये नहीं पता कि श्री राधा नाम भी इतना ही चिन्मय है जितना कि साक्षात श्री राधा जी हैं। अब देखिए संत का अद्भुत भाव भरा ज्ञान होता है। उन्होंने घनश्याम जी से कहा था कि जिस व्यक्ति ने यहाँ श्री राधा लिखा और फिर चला गया चुपचाप, उसको ये नहीं पता कि श्री राधा नाम भी उतना उतना ही चिन्मय है जितना कि साक्षात राधा रानी चिन्मय है। बाबा ने कहा कि मैं सोच रहा हूँ कि इसका क्या किया जाए जो यहाँ लिखा हुआ है। भक्तों, अब आप कहेंगे कहीं लिखना नहीं चाहिए कि आप लिखें तो फिर मिटा करके जाएं, लिखा हुआ छोड़ के नहीं जाना चाहिए, नहीं तो किसी का पैर पड़ेगा तो अपराध होगा। जिसने लिखा था उसी को मिटा के जाना चाहिए था। मैं आपको पहले सुना चुका हूँ एक अवधूत का चरित्र तीन साल पहले।
जो गंगा की रेती में सरसैया घाट पर कानपुर में नंगे बैठे राम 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 लिखते रहते थे। शिव जी की आज्ञा थी कि एक हज़ार बार लिखा जाए और बड़े बड़े अद्भुत चमत्कार होते थे। राम नाम लेखक अवधूत जी आप डालेंगे bhakti ashram Channel पर तो आपको मिल जाएगा। बड़ा विचित्र चरित्र है भक्तों। तो वो लिखते थे और मिटाते रहते थे, शिव जी की आज्ञा थी। तो जिसको लिखना है रज में लिख सकता है, लेकिन लिखने के बाद छोड़ के नहीं जाना चाहिए, मिटा देना चाहिए, इससे किसी का पैर न पड़े। अब जो लिखने वाला था वो तो छोड़ कर चला गया, अब radha baba रखवाली कर रहे हैं कि किसी का पैर न पड़ जाए। और घनश्याम जी ने कहा कि बाबा आप कुछ प्रसाद पाइए, मैं यहाँ बैठ के रखवाली करूँगा। और बाबा ने कहा कि वो आदमी समझता नहीं था कि राधा नाम वो इतना चिन्मय जितना राधा रानी है। और फिर बाबा ने कहा मैं सोच रहा हूँ कि इसका क्या किया, किया जाए अब। तो बाद में बाबा को एक उपाय समझ में आया। उन्होंने घनश्याम जी से कहा कि तुम इस रज को अपनी अंजलि में उठाओ और मेरे आंचल से बांध दो, मैं इसे तुलसी कानन में विसर्जित कर दूंगा। और भक्तों यही किया घनश्याम जी ने, पूरी रज जहाँ राधा नाम लिखा था पूरी रज को उठाया अंजलि में और बाबा के दुपट्टे में बांधा और बाबा उसको ले जा करके उस रज को तुलसी के जो कानन अर्थात तुलसी के जो पौधे थे जिस जगह पर, वहाँ पर डाल दिया सब। इस प्रकार बाबा की भावनाओं को फिर बहुत विश्राम प्राप्त हुआ कि ये अपराध से भी बच गए और सेवा भी हो गई। तो नाम महाराज की ऐसी कदर की जाती है, सम्मान किया जाता है। ये इन महापुरुषों के अनुभव की बात मैं आपको सुना रहा था। आगे इनके चरित्र को, इनके अनुभव की बातों को और सुनाऊंगा। आज इनको यहीं प्रणाम करके विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।